नमस्कार, मैं सतीश कुमार agriadvise में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। किसान भाई, यदि आपके खेत में khaira rog लगा है यानी जस्ते की कमी हो गई है तो आप किसका प्रयोग करते हैं? जवाब में आप यही बताएंगे कि हम जिंक का प्रयोग करते हैं। और ये तो सबको पता है, khaira rog लग जाने पर जिंक का प्रयोग करने पर खैरा जैसे रोग पर समस्या को आसानी से दूर किया जा सकता है। लेकिन दोस्तों, आज हम एक ऐसी जानकारी बताने जा रहे हैं जिसको देख करके सुन करके आपको यकीन नहीं होगा। ये जो खेत आप देख रहे हैं, इसमें पौधे तो थोड़ा इसमें टेलरिंग कम हुई है और पौधे आपको हल्के छोटे भी दिखाई पड़ रहे हैं, जिसका कारण है इस खेत में khaira rog पहले से लगा हुआ था। लेकिन इस खेत में जब khaira rog लगा हुआ था तो उसमें बहाई यानी बेशरम जिसको बोलते हैं, उसको इस किसान ने अपने खेत में लगा दिया था। तो हमें देख करके पहले तो इस बात को यकीन होना काफ़ी मुश्किल था, क्योंकि हम ये समझते थे कि ये जो लगाए गए हैं या तो अलग-अलग प्रजातियां लगाई गई हैं या तो फिर नीलगाय आदि जानवरों से चरने से बचाने के लिए इसको लगा दिया गया, जिससे पौधे को यदि वो खाएंगे इन पौधों को तो चरना छोड़ देंगी। लेकिन बाद में जब हमने इसका रिजल्ट देखा तो रिजल्ट देख करके हमें हैरानी हुई। आपको भी यदि आप नहीं यूज किया है तो आपको भी ये अजीब लगेगा, लेकिन आपको यहाँ पर हम दिखा रहे हैं जिस खेत में हम खड़े हैं इस खेत में ये पौधे लगाए गए हैं और 15 से 20 दिन के बाद ही इसमें रिजल्ट बिल्कुल अलग दिखाई पड़ने लगे। हाँ, इतना ज़रूर था कि जब ये पौधे लगाए गए थे उस समय खेत बिल्कुल जला हुआ सा दिखाई पड़ रहा था, यानी पूरा एकदम भूरे रंग का खेत हो चुका था। काफ़ी गंभीर कमी हो गई थी। हो सकता था कि जिंक का स्प्रे करने पर भी इतनी जल्दी कंट्रोल नहीं होता। आप में से बहुत से किसान भाई देख रहे होंगे तो आप भी इसका यूज कर चुके होंगे, लेकिन जिन किसान भाइयों ने नहीं यूज किया है उनके लिए आप एक कमेंट कर सकते हैं आपको कैसा लाभ मिलता है और क्या आप इसको कितनी बार यूज किया है। हमने बचपन से देखते चले आ रहे हैं कि आसपास के खेतों में इस प्रकार से पौधे लगाए जा रहे थे, लेकिन तब हमें नहीं पता था कि इसका कारण क्या रहता है। अब इनको लगाने के लगभग 15 से 20 दिन के बाद जस्ते जैसी कमी पर आसानी से कंट्रोल हो जाता है और पौधे पुनः हरे भरे हो जाते हैं। कमी रह जाती है तो टेलरिंग की और पौधा देरी से ग्रो करता है। लेकिन इसके पीछे का कारण क्या रहता है ये दोस्तों हमने काफ़ी पता लगाने की कोशिश की, लेकिन हम पता नहीं लगा पाए कि आखिर बहाए जैसे बेशरम जैसे पौधे को मात्र खेत में रोपाई कर देने पर भी जिंक जैसी समस्या यानी खैरा जैसी रोग पर आसानी से कंट्रोल किया जा सकता है। तो इसलिए हमने आप लोगों को सोचा जानकारी दे दें, क्योंकि जो किसान भाई जैविक खेती करते हैं और वो जिंक का प्रयोग नहीं कर सकते हैं केमिकल वाले, हाँ जैविक जिंक का तो वो यूज कर सकते हैं, लेकिन यदि आप free में बिल्कुल निःशुल्क आप बहाए लगा करके जिंक जैसी कमी को खैरा जैसे रोग पर कंट्रोल कर सकते हैं तो आपके लिए एक अच्छा विकल्प भी साबित होगा, जिससे आपका खर्चा भी कम हो जाएगा। और जब भी आपके खेत में इस प्रकार की समस्या देखने को मिली तो आप ये ट्रिक यूज भी कर सकते हैं।
यदि आपको ऐसा लगता है कि मात्र पौधे लगाने से जस्ते जैसी यानी खैरा पर हम नियंत्रण नहीं कर पाते हैं, तो आप एक बार इसको ट्रायल ज़रूर करिएगा और उसके बाद हमें बताइएगा कि आपको वाकई में लाभ हुआ या नहीं हुआ। तो आज की जानकारी बस इतनी ही, मिलते हैं नए वीडियो में, धन्यवाद।